अगर आप सोच रहे हैं कि आपके ऑफिस में जितने भी कंप्यूटर उसमें सोशल मीडिया वेबसाइट्स ना चले, या फिर आपके घर में जो वाईफाई राउटर लगा है उसकी मदद से हम कुछ वेबसाइट ब्लॉक करें, जैसे सोशल मीडिया वेबसाइट या अडल्ट कंटेंट वाली वेबसाइट, तो ये वीडियो आपके लिए है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो ये वीडियो पूरा देखिए। सीधी बात नो बकवास कंप्लीट टेक्नोलॉजी चैनल पे। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपको बताऊं कि आप चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पे क्लिक कीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलते रहे। आपके पास है टीपी लिंक का राउटर, तो जैसे कि मैंने कहा आपसे कि टीपी लिंक का राउटर है तो आप उस राउटर में वेबसाइट ब्लॉक के लिए कुछ कर सकते हैं। मतलब अगर आप चाहते हैं आपके जितने भी कनेक्टेड डिवाइसेस है उसमें वेबसाइट नहीं चले, वेबसाइट कोई वेबसाइट ब्लॉक करनी, जैसे फेसबुक वाली वेबसाइट या कोई और वेबसाइट, आपको पता है कौन सी वेबसाइट की बात कर रहा हूँ मैं, अडल्ट कंटेंट्स। अगर आप पेरेंट्स हो तो आपको अडल्ट कंटेंट ब्लॉक करने होंगे, आपको चाइल्ड्स गलती से वो विजिट ना करे, गलती से नहीं जानबूझकर विजिट करते भैया, लेकिन आप चाहते हो कि वो विजिट ना करे, तो ऐसे कंटेंट वाली वेबसाइट, अडल्ट कंटेंट वाली वेबसाइट या फिर सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट, कोई भी वेबसाइट टीपी लिंक का राउटर यूज़ करते हो तो कैसे ब्लॉक करना है। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले राउटर का जो है आईपी एड्रेस टाइप करना है 192.168.0.1, और जैसे आप टाइप करोगे आपके सामने आईडी और पासवर्ड आएगा, वो एंटर करने के बाद आपको आगे आना है। ऑलरेडी मैंने ये सब एंटर करके रखा है, आपको पता है दरअसल आईडी और पासवर्ड कैसे एंटर करना है वगैरह। तो यहाँ पे ये आने के बाद आपको ये सेटिंग्स करनी है। यहाँ पे आपको आना है एक्सेस कंट्रोल के अंदर। एक्सेस कंट्रोल ये टैब जो है इसके ज़रिए हम अपनी वेबसाइट्स ब्लॉक करने वाले हैं, लेकिन उसमें कुछ चीज़ें क्रिएट करनी पड़ेगी, जैसे आपको होस्ट, टारगेट और स्केड्यूल क्रिएट करना होगा, उसके बाद आप रूल अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं कर क्या रहा हूँ, यहाँ पर रूल तो अप्लाई करना है मुझे, लेकिन पहले मैं इनेबल इंटरनेट एक्सेस कंट्रोल इसको चेक रखूँगा, जो कि ऑलरेडी मैंने चेक रखा है। नहीं चेक है तो आप इसे पहले चेक कीजिए, और चेक करने के बाद यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है allow packet specify of any enable entries control policy to the pass through the router, पहला ऑप्शन है। और दूसरा है deny the packet specify by any enable access control policy to pass through the router. तो मैंने डिनाई रखा है, इसे डिनाई ऑप्शन ही चेक रखना है। डिनाई करना है हमें, हमें पैकेट्स पास करने के लिए अलाउ नहीं करना है, यानी कि वो वेबसाइट विजिट करने के लिए अलाउ नहीं करना है, ये पॉलिसी हमें सेट करनी है। और जो इनेबल एंट्रीज हम रखेंगे उनके लिए मैं यहाँ पे इसे सेव कर रहा हूँ डिनाई करके। इनेबल इंटरनेट एक्सेस कंट्रोल के बाद ये डिनाई करके मैंने सेव कर दिया। अब मुझे करना क्या है, अब मैं सबसे पहले होस्ट में जाऊंगा, रूल नहीं सेट करूंगा। सबसे पहले देखिए आपको यहाँ पे चार चीज़ें, rule, host, target, schedule. Rule हम लास्ट में सेट करेंगे क्योंकि रूल के अंदर हमें होस्ट भी चाहिए, टारगेट भी चाहिए, स्केड्यूल भी चाहिए। तो होस्ट में जाते हैं। जब मैं होस्ट में क्लिक करूंगा यहाँ पे होस्ट डिस्क्रिप्शन वगैरह ऐड करने की ज़रूरत है, लेकिन इसके लिए पहले आप आईडी के ऊपर मतलब ऐड न्यू यहाँ पे क्लिक कीजिए। अब यहाँ पे आपको पूछा जा रहा है कि आईपी एड्रेस के लिए आप ये करना चाहते हैं, जो रूल सेट करना चाहते हैं, आप रूल किसके ऊपर सेट करना चाहते हैं, मतलब किन का वेबसाइट आपको ब्लॉक करना है, आईपी एड्रेस वाइज करना है या मैक एड्रेस वाइज। अब मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ दिखाऊंगा आईपी एड्रेस सबसे पहले, तो मैं उसके लिए यहाँ पे डीएचसीपी पे क्लिक करूँगा, डायनेमिक होस्ट कंट्रोल प्रोटोकॉल, कि हमारे कितने आईपी एड्रेस जनरेट हो चुके हैं। यहाँ पे देख सकते हैं आप, मेरे आईपी एड्रेस है one ninety two dot one sixty eight dot zero dot hundred to one ninety nine दिखाई दे रहा है। ये आईपी एड्रेस है मेरे हंड्रेड टू वन नाइन्टी नाइन, मतलब जितने भी मेरे डिवाइसेस कनेक्टेड है उसमें ये आईपी एड्रेस आ चुके हैं हंड्रेड टू वन नाइन्टी नाइन। अब मैं ये पूरा आईपी एड्रेस के अकॉर्डिंग अगर करना चाहता हूँ, पूरे सारे कंप्यूटर्स या सारे लैपटॉप या जितने भी मोबाइल कनेक्टेड है उन सब का वेबसाइट्स ब्लॉक होना चाहिए, उसके लिए रूल मैं सेट करना चाहता हूँ। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, एक्सेस कंट्रोल के अंदर होस्ट के अंदर यहाँ पे ऐड न्यू पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे आईपी एड्रेस रखूँगा। आईपी एड्रेस अभी आपको समझ में आएगा। आईपी एड्रेस यहाँ पे मैं होस्ट डिस्क्रिप्शन लिखूंगा, ऑल आईपी, आप कुछ भी लिख सकते हैं, आपको जो नाम लिखना है यहाँ पे तो डिस्क्रिप्शन में, लेकिन यहाँ पे कुछ भी नहीं लिखना है। यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ कि जिन आईपी एड्रेस के रेंज में आपको ब्लॉक करना है वो आईपी एड्रेस यहाँ पे आपको टाइप करने होंगे दोस्तों। चलिए मैंने टाइप कर दिया, आपको मैंने बताया ये रेंज के बीच में जितने भी आईपी एड्रेस है। अच्छा, मैक एड्रेस क्या होता है, इसे मैं पहले सेव कर लेता हूँ, फिर मैक एड्रेस दिखाता हूँ। इसे सेव कर दिया मैंने। अब ऐड न्यू में क्लिक कीजिए और एक रूल आप सेट कर सकते हैं, मैक एड्रेस के लिए चाहिए तो यहाँ पे किसका मैक एड्रेस करना चाहते हैं आप, उसका नाम भी लिख सकते हैं आप, और मैक एड्रेस लेंगे कहाँ से लेकिन उसका, तो आपको मैं दिखाता हूँ। यहाँ पे जाइए वायरलेस में और वायरलेस स्टैटिस्टिक्स, अगर आपको मोबाइल वगैरह या लैपटॉप का वायरलेस जो कनेक्शन है उसका कोई ये चाहिए मैक एड्रेस, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं वायरलेस स्टैटिस्टिक्स में मेरे पास कनेक्टेड है कुछ तीन लोग, और इसमें से जिसका भी मैं डिस्कनेक्ट करना चाहता हूँ, यहाँ पे तीन लोग हैं तो यहाँ पे मेरा लैपटॉप है और दो मोबाइल है, तो मैं इसका ब्लॉक करना चाहता हूँ तो मैं इसी को उठाऊंगा, इस मैक एड्रेस को, और कॉपी करूँगा। मतलब मैक एड्रेस आप कोई भी एक इंडिविजुअल पर्सन को कर सकते हैं। अगर आपके राउटर को केबल कनेक्टेड और केबल से इंटरनेट आपने दिया है कंप्यूटर को, तो आपको यहाँ पे जाना है डीएचसीपी में, और यहाँ पे डीएचसीपी क्लाइंट लिस्ट में जाना है। डीएचसीपी क्लाइंट लिस्ट यानी केबल कनेक्टेड भी आ जाएंगे इसमें और राउटर मतलब वाईफाई कनेक्टेड भी आ जाएंगे, टोटल आ जाएंगे सारे। तो यहाँ पे आपको नाम भी दिखाई देते हैं, वन प्लस लर्न मोर वगैरह ये कनेक्टेड दिखाई दे रहा है। तो जो जो मेरे मोबाइल है, ये जो भी है उससे कनेक्टेड यहाँ पे आपको दिख रहा है, उसका मैक एड्रेस मैं यहाँ से कॉपी करूँगा दोस्तों, और कॉपी करके आपको पता चला अभी मैक एड्रेस कहाँ से लेना है और डालना कहाँ पे, एक्सेस कंट्रोल में, होस्ट के अंदर ऐड न्यू में जाएंगे और मैक एड्रेस यहाँ पे सिलेक्ट करके उसका मैक एड्रेस यहाँ पे डालेंगे उसको। तो आगे चलते रहेगा दोस्तों। लेकिन एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको देना चाहूँगा, हमारी एक website है जिसका नाम है लर्न मोर प्रो डॉट कॉम, जिसके ऊपर चल रहे ढेर सारे कोर्सेज के ऑफर, Computer courses है, और जो कि आपको कंप्यूटर एक्सपर्ट बना देंगे, और सर्टिफाइड कोर्सेज यानी कि Certificate भी मिलने वाला है कोर्स कंप्लीशन का दोस्तों। Videos लाइफ टाइम के लिए एक्सेस है, डाउनलोड कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें इस कोर्सेज के फीचर्स आप खुद ही जाकर website पर चेक कीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी है, अगर आपको कंप्यूटर में एक्सपर्ट बनना है तो ज़रूर चेक कीजिएगा। तो जिसका भी मैक एड्रेस आप लेंगे उसके लिए website पर्टिकुलर ब्लॉक हो जाएगी। अभी सभी आईपी एड्रेस को मैंने ऑलरेडी की है तो मुझे मैक एड्रेस को करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सबसे पहले होस्ट क्या होता है ये आपको क्लियरली समझा होगा। अब आगे बढ़ते हैं।
अब है टारगेट की बारी। अब टारगेट में जाता हूँ मैं, ऐड न्यू पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पे उसने पूछा है डोमेन नेम या फिर एड्रेस, आईपी एड्रेस, तो मैं डोमेन नेम सेलेक्ट करूँगा, डिस्क्रिप्शन दूंगा सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट या कुछ भी जो भी आप लेना चाहते हो वहाँ पे आप लिख सकते हैं, या जो भी आप टाइटल देना चाहते हैं, जैसे आपने अलग अलग वेबसाइट्स का यहाँ पे ऐड किया है, अडल्ट वेबसाइट्स ऊपर टाइटल दे दिया और अडल्ट वेबसाइट से रिलेटेड सभी डोमेन से यहाँ पे ऐड कर दिए। फिलहाल मैं एक ही डोमेन ऐड कर रहा हूँ, आपको दिखा रहा हूँ, जो कि आपके बच्चे अगर बहुत ज़्यादा फेसबुक पे बैठते हो, you you don't want to run that website into your browser, so आप ये कीजिए, बस उनके ब्राउज़र में ये रन होने वाला है नहीं ये वेबसाइट। आपको डालना है बस उसका डोमेन नेम, आपको पता रहेगा ना डोमेन नेम यार, इतना सिंपल है। फेसबुक का ले लो, गूगल का ले लो, याहू का ले लो, सबका इस तरह से रहता है। और इसे सेव करो, आप एक साथ बहुत सारे ऐड कर सकते हैं, मैंने एक ही किया, आप सेव कीजिए। अभी यहाँ पे मैंने सेव करने के बाद आप social networking triple W dot Facebook dot com ये ऐड हो चुका है, ये आपका हो गया टारगेट। अब स्केड्यूल, स्केड्यूल की बारी है, लास्ट हो गया स्केड्यूल। स्केड्यूल में यहाँ पे आ रहा है ऐड न्यू ऑप्शंस। अब स्केड्यूल में डिस्क्रिप्शन दीजिए, आपको एवरी डे करना है, सिलेक्ट डेज ऑप्शन भी आ रहा है यहाँ पे, तो एवरी डे सिलेक्ट डेज आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कैसे रखना है, आपको ऑल डे या एवरी डे जो भी हम बोलेंगे सब रखना है। और ये जो चेक है एवरी डे का वही रखेंगे हम। और यहाँ पे आप सिलेक्ट डेज भी कर सकते हैं कि ये दिन चलना चाहिए, ये दिन नहीं चलना चाहिए, that's depend on your condition. आप यहाँ पे सिलेक्ट करके देख सकते हैं आपको कैसा चाहिए, टाइम भी दे सकते हैं। सेव कीजिए। चलिए ये तीन चीज़ें मैंने कर दी है। यहाँ पे एडिट के लिए ऑप्शन है, डिलीट के लिए भी ऑप्शन है, आप इसे एडिट भी कर सकते हैं और डिलीट भी कर सकते हैं। अब आखिरी बारी है, अब रूल में आइएगा दोस्तों। रूल में, रूल में क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको करना क्या है, ऐड न्यू। यहाँ पे दिखाई दे रहा है ऐड न्यू ऑप्शन है नीचे, ऐड न्यू पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे रूल का नाम दीजिए, आपको ये करना है blocking social networking website S C web, okay block S C web, ऐसा मैंने लिख दिया। यहाँ पे ऑल आईपी करके हमारा जो ऑलरेडी मैंने ऐड किया था होस्ट वो आ चुका है, अगर दूसरा कोई होस्ट रहेगा तो आएगा। एनी टारगेट की जगह सोशल नेटवर्किंग ये हमारा टारगेट रहेगा। एनी टाइम की जगह ऑल डे हमने लिया है और इनेबल रखना है इसे। अब इसका स्टेटस मैंने इनेबल रखा है, जो कि मैंने इसे इनेबल रखा है तो क्या होगा मैं आपको दिखाता हूँ। सेव कीजिए। जैसे ही आप इसे सेव करते हो यहाँ पे आपको दिख रहा है ब्लॉकिंग एस, ये पहला रूल ऐड हो चुका है। अब यहाँ पे नया टैब लेके मैं यहाँ पे फेसबुक टाइप करता हूँ, फेसबुक डॉट कॉम, और मैं विजिट कर रहा हूँ फेसबुक डॉट कॉम को, तो वहाँ पे घूमे जा रहा है, घूमे जा रहा है, घूमे जा रहा है। देखते रिजल्ट क्या आ रहा है। वाह, interesting, this site can't be reach. इस साइट तक आप नहीं पहुंच सकते क्योंकि आपका हाथ पहुंचने वाला नहीं है दोस्तों, क्योंकि हमने उसे गायब कर दिया है, हमने लॉक कर दिया है ऑफकोर्स। तो अभी कैसे लॉक हो गया है वो आपको पता चला है। आपने बस इसको अनचेक कर दिया, यहाँ पे अनचेक कर दिया और सेव कर दिया। सेव करने के बाद अगर आप यहाँ पे फिर से फेसबुक डॉट कॉम विजिट करोगे, so now you are getting फेसबुक वेबसाइट विजिट हो चुकी है। ओह, मेरा अकाउंट ऑलरेडी लॉगिन है। ओके, चलिए यहाँ पे आपको दिखाई दिया कि ये क्या सेटिंग्स है, किस तरह से हम अपने कंप्यूटर में वेबसाइट ब्लॉक कर सकते हैं अगर आपका टीपी लिंक का राउटर है तो। और दूसरे राउटर के लिए मैं नहीं बनाऊंगा क्योंकि मेरे पास यही राउटर कनेक्टेड है। मेरे ऑफिस में भी टीपी लिंक है, यहाँ पे भी यही है। अगर ऑफिस में अलग रहता तो मैं उसके लिए ज़रूर बनाता, लेकिन आप इस तरह से सेटिंग रहती है एक्सेस कंट्रोल की, रूल होस्ट टारगेट शेड्यूल ऐसा रहता है। आप भी देख लीजिए थोड़ा सा, अगर आपका दूसरा राउटर है तो ट्राई कीजिए। So try this how to block our website with using router.
Definitely आपको पसंद आया होगा। लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिए। साथ ही में हमारे जितने भी चैनल है उनके लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दी है, तो और भी कंप्यूटर में एक्सपर्ट बनना है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। मिलूंगा मैं कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर, तब तक के लिए हमेशा की तरह यही कहूँगा, सीखते रहो, सिखाते रहो और अपना ख्याल रखो। Bye bye.